Aam Aadmi Party के मुखिया Arvind Kejriwal की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। विधानसभा चुनाव से पहले Arvind Kejriwal एक्सपोज हो गए हैं। कोर्ट से ऐसी खबर आई है जिसके बाद Kejriwal और Atishi बैकफुट पर हैं। Arvind Kejriwal और Atishi ने दिल्ली में क्या किया है, इसका खुलासा कोर्ट में हो गया है। दर्शकों, Aam Aadmi बनकर Arvind Kejriwal और आपके नेताओं ने दिल्ली वालों के साथ धोखा किया है। Arvind Kejriwal के राज में दिल्ली के लोग अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। Arvind Kejriwal जिस तरह से शीश महल बनवाकर अपने परिवार के साथ ऐशो आराम की जिंदगी जी रहे थे, उससे आपकी आफत बढ़ सकती है। अब शीश महल को लेकर भी जांच चल रही है और जो खबर आई है उससे Arvind Kejriwal की नींद गायब हो गई होगी। दर्शकों, Arvind Kejriwal और आपकी Atishi सरकार दिल्ली में चौतरफा घिर गई है। इस खबर में आगे आपको बताएंगे सब कुछ डिटेल में कि कोर्ट से क्या खबर आई है और जज साहब ने क्या फैसला लिया है जिससे Aam Aadmi Party हो गई है एक्सपोज। तो बने रहिए हमारे साथ अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। Aam Aadmi Party के नेता अब समझ गए हैं कि वो अब दिल्ली वालों के सामने एक्सपोज हो गए हैं। ऐसे में अब वो वही गलती कर रहे हैं जो बदनाम होने के बाद कोई राजनीतिक पार्टी अपने आप को बचाने के लिए करती है। लेकिन अब Arvind Kejriwal पर कई सवाल उठ रहे हैं। दर्शकों, दिल्ली की एक सीएम थी दिवंगत शीला दीक्षित, जिनके राज्य में Arvind Kejriwal का राजनीतिक उदय हुआ था। शीला दीक्षित ने BJP की केंद्र सरकार के साथ भी काम किया और अपनी Congress सरकार के साथ भी, लेकिन उन्होंने दिल्ली को काफी सुचारू रूप से चलाया था। इस बात को कहीं ना कहीं BJP भी अंदर खाने मानती है। जिस दिल्ली प्रशासन आज Arvind Kejriwal कर रहे हैं वो शीला सरकार की ही then है। लेकिन Arvind Kejriwal उस समय कहते थे कि हमारी दिल्ली में कमजोर सीएम है जो लॉ एंड ऑर्डर पर सिर्फ अपनी नाकामी छुपाने के लिए उल जलूल बात करती है और कहती है कि हमारे पास पुलिस नहीं है। शीला सरकार एक कमजोर सरकार है और शीला दीक्षित एक कमजोर सीएम है। तब Arvind Kejriwal ये कहते थे कि दिल्ली को ऐसा सीएम नहीं चाहिए जो केंद्र सरकार पर ठीकरा फोड़कर बचने की कोशिश करे। तब Arvind Kejriwal कहते थे कि पुलिस से कैसे काम निकलवाना है वो हमें पता है और हम सत्ता में आए तो सब कुछ ठीक कर देंगे। लेकिन अब Arvind Kejriwal ने यू टर्न ले लिया है। अब दिल्ली में हो रहे क्राइम को लेकर Arvind Kejriwal और Atishi की आप सरकार कटघरे में खड़ी है। जनता पूछ रही है कि आप कहते थे कि शीला सरकार सिर्फ अपनी नाकामी छुपाने के लिए लॉ एंड ऑर्डर के नाम पर अपना पीछा छुड़ाती है और आपके पास तो तब उपाय थे, तो अब क्या हुआ? आज दिल्ली की सरकार लॉ एंड ऑर्डर पर एलजी का रोना रो रही है, लेकिन अब वो खुद ही घिर गए हैं। दरअसल दिल्ली के मुख्यमंत्री Atishi ने एक बार फिर लॉ एंड ऑर्डर के मसले पर उपराज्यपाल वीके सक्सेना को घेरा है। राष्ट्रीय राजधानी में क्राइम को लेकर सीएम Atishi ने चिंता जाहिर की है। Atishi ने आरोप लगाते हुए कहा है कि एलजी का काम सिर्फ दिल्ली सरकार के काम को रोकने का रह गया है। लॉ एंड ऑर्डर को लेकर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। दिल्ली में हो रहे क्राइम पर सीएम Atishi ने कहा है कि दिल्ली में जमीन, लॉ एंड ऑर्डर और पुलिस एलजी की जिम्मेदारी है।
एलजी का सारा समय दिल्ली की सरकार को रोकने में जाता है। एलजी का समय दिल्ली में Arvind Kejriwal को रोकने में जाता है। उन्होंने आगे कहा कि अगर वो थोड़ा भी इस पर ध्यान दें तो क्राइम नहीं बढ़ता। दिल्ली में लोगों के पास अब दो मॉडल है। पहला Aam Aadmi पार्टी की सरकार जो मूलभूत सुविधाओं में मुफ्त देती है और दूसरा मॉडल BJP के एलजी का है, जिसमें क्राइम और लॉ एंड ऑर्डर की खराब स्थिति है। तो देखा आपने कैसे लॉ एंड ऑर्डर के मामले पर शीला दीक्षित को घेरने वाले Arvind Kejriwal और आपके नेता अब पलटी मार चुके हैं। अगले साल के शुरुआत में दिल्ली में चुनाव होना है और अब चौतरफा घिरने के बाद Atishi और आपके नेता एलजी पर ठीकरा फोड़ रहे हैं और अपनी नाकामियों को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं दिल्ली में पानी की कमी और प्रदूषण को लेकर भी आपके नेता दिल्ली के एलजी और BJP पर ही निशाना साधते हैं। ऐसे में जब दिल्ली की सभी समस्याओं को दूर BJP की केंद्र सरकार ही करेगी, तब दिल्ली के लोग आपको क्यों चुनेंगे, ये बड़ा सवाल है। अब दिल्ली के लोगों को क्या ऐसी सरकार से छुटकारा नहीं चाहिए जो काम कम और बहानेबाजी ज्यादा करती है? बिना एलजी के इजाजत के Arvind Kejriwal ने अपने लिए शीश महल तो बनवा लिया, लेकिन जब बात दिल्ली वालों की आती है तब Kejriwal की पार्टी बहाना बनाकर बचने की कोशिश करती है।
Arvind Kejriwal दिल्ली की राजनीति का एक ऐसा नाम जिसको दिल्ली का राजनीतिक इतिहास एक ऐसे राजनेता के रूप में याद रखेगा जिसने सिर्फ देश के भीतर प्रपंची राजनीति के अलावा कुछ भी नहीं किया है। दर्शकों, Arvind Kejriwal सिर्फ सत्ता सुख के लिए ही मात्र दिल्ली की सत्ता पर विराजे थे, लेकिन देखते ही देखते हुआ क्या, Arvind Kejriwal सिर्फ अपने शीश महल में रह गए और जनता इंतजार में कि आज जाकर उनका भला होगा, लेकिन भला तो हुआ कुछ नहीं। दिल्ली का बेड़ा गर्क और हो गया है। तभी तो कोर्ट से जो खबर आ रही है उससे आपकी पोल पट्टी खुल गई है। दरअसल दिल्ली High Court ने यमुना घाट पर छठ मनाने वालों को झटका दिया है। दिल्ली High Court ने यमुना घाट पर छठ पूजा करने की अनुमति देने से इनकार कर दिया है। दिल्ली High Court ने इसकी वजह भी बताई है। कोर्ट का कहना है कि ये लोगों को नुकसानदायक हो सकता है क्योंकि नदी में प्रदूषण की मात्रा काफ़ी है। इस मामले पर चिंता व्यक्त करते हुए दिल्ली High Court के मुख्य न्यायाधीश मनमोहन और न्यायमूर्ति तुषार राव गेडेला की पीठ ने अनुमति देने से इनकार कर दिया। कोर्ट ने कहा कि गीता कॉलोनी के घाट पर श्रद्धालुओं को छठ पूजा करने की अनुमति हम नहीं दे सकते हैं। कोर्ट का कहना है कि ये सच है कि यमुना में प्रदूषण की मात्रा बहुत अधिक है, ऐसे में यमुना में डुबकी लगाएंगे तो आपको नुकसान हो सकता है। बीते कई दिनों से यमुना में प्रदूषण को लेकर भारतीय जनता पार्टी और Aam Aadmi पार्टी के बीच आरोप प्रत्यारोप देखने को मिला। इस दौरान BJP के प्रदेश अध्यक्ष Virendra Sachdeva ने यमुना में डुबकी भी लगा दी थी। प्रदूषित यमुना में डुबकी लगाने के बाद सचदेवा बीमार पड़ गए थे। बता दें कि कोर्ट में पूर्वांचल नवनिर्माण संस्थान की तरफ से याचिका दायर की गई थी।
याचिका में मांग की गई थी कि यमुना घाट पर उन्हें छठ पूजा करने की अनुमति दी जाए। इस मामले पर कोर्ट ने सुनवाई करते हुए कहा कि गीता कॉलोनी स्थित घाट पर लोगों को छठ पूजा की अनुमति नहीं दी जा सकती है, क्योंकि नदी में प्रदूषण की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है। ऐसे में यहाँ डुबकी लगाने से लोग बीमार पड़ सकते हैं। इस मामले की सुनवाई के दौरान कोर्ट ने बताया कि छठ पूजा के लिए एक हज़ार अलग जगहों पर व्यवस्था की गई है, लोगों को वहां जाकर छठ पूजा करनी चाहिए। कोर्ट ने कहा कि इन जगहों पर लोग छठ पूजा सुरक्षित रूप से कर सकते हैं। वहीं दिल्ली BJP के अध्यक्ष Virendra Sachdeva ने एक्स पर लिखा है कि दिल्ली की अकर्मण्य सरकार ने मां यमुना की सफाई के लिए पचासी सौ करोड़ का गबन कर लिया। Kejriwal सरकार का उद्देश्य तो हमेशा भ्रष्टाचार और लूट तंत्र को बढ़ावा देना ही रहा है, तो वे आम जन के हित से जुड़े मुद्दों पर भला काम क्यों करते। दिल्ली में यमुना में झाग कोई बात नई नहीं है, यही स्थिति तो हमेशा ही रहती है, लेकिन आप सरकार फर्जी विज्ञापनों और अपनी कमाई पर ध्यान देने में इतनी व्यस्त है कि उन्हें ये समस्याएं नज़र ही नहीं आती। आज जब छठ महापर्व चल रहा है तब भी पूरी आप सरकार केवल दिखावे में व्यस्त है। दिल्ली सरकार के काम के नाम पर पूरी दिल्ली में शून्यता ही दिखाई दे रही है। दर्शकों, समझने की बात तो ये भी है कि दिल्ली के लोग एक ऐसे राजनेता के प्रपंच के जाल में फंस गए जो सिर्फ खाना जानता है, काम करना नहीं।
महाराष्ट्र में होने वाले चुनाव से पहले उद्धव ठाकरे और संजय राउत की बेचैनी बढ़ती जा रही है। उद्धव ठाकरे को हार को लेकर चिंता बढ़ती जा रही है। दर्शकों, महाराष्ट्र के भीतर चुनाव है और महाविकास अघाड़ी की उलझन बढ़ती जा रही है। दर्शकों, शिवसेना यूबीटी के नेता उद्धव ठाकरे ये समझ ही नहीं पा रहे हैं कि उनकी पार्टी की नींव है हिंदुत्व, लेकिन सत्ता लोभ में ठाकरे उस हिंदुत्व की विचारधारा से दिन प्रतिदिन दूर होते जा रहे हैं। दर्शकों, उद्धव ठाकरे को अब सिर्फ सत्ता से सरोकार रह गया है और वो सनातन का लगातार अपमान कर रहे हैं और वो भी अब कहीं ना कहीं Congress और विपक्षी दलों की भाषा बोलने लगे हैं। अब वो कह रहे हैं कि BJP लोगों को बांट रही है, लेकिन इस BJP के साथ उनके पिता और हिंदुत्व का झंडा बुलंद करने वाले बाला साहब ठाकरे ने मिलकर महाराष्ट्र को संवारा और सजाया। लेकिन आज उद्धव ठाकरे सिर्फ सत्ता लोलुपता के कारण Congress और एनसीपी शरद पवार गुट की राजनीतिक गोद में जाकर सत्ता सुख भोगने का सपना देख रहे हैं। उद्धव ठाकरे को लग रहा है कि वो चुनाव में करिश्मा कर जाएंगे और मराठा मुस्लिम का गठजोड़ बनाकर सत्ता के पार पहुंच जाएंगे, लेकिन महाराष्ट्र के लोगों को सब पता है कि सच क्या है और कौन सत्ता सुख भोगने के लिए और किसको सत्ता सेवा के लिए चाहिए। दरअसल महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर प्रचार अभियान तेजी से जारी है। इस बीच BJP ने हिंदुत्व का झंडा बुलंद कर दिया है। BJP विकास के मॉडल के साथ हिंदुत्व को भी लेकर चल रही है, लेकिन Congress की गोद में जाकर बैठे उद्धव ठाकरे अब हिंदुत्व को लेकर बैकफुट पर है। BJP द्वारा हिंदुत्व के मुद्दे को आगे बढ़ाने के बाद उद्धव ठाकरे को जबरदस्त मिर्ची लग रही है।
एक रैली को संबोधित करते हुए शिवसेना यूबीटी के प्रमुख उद्धव ठाकरे ने BJP पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि मैं पीएम Narendra Modi और गृह मंत्री अमित शाह से पंद्रह दिन महाराष्ट्र में रहने का अनुरोध करता हूं। वो पंद्रह दिन बाद अपनी हार देखें। उद्धव ठाकरे ने कहा कि उनका नारा है बटोगे तो कटोगे, लेकिन हम इसे टूटने नहीं देंगे और इसे लूटने भी नहीं देंगे। कोल्हापुर में एक रैली के दौरान उद्धव ठाकरे ने यह भी कहा कि प्रदेश विधानसभा चुनाव राज्य से प्यार करने वाले लोगों और इसे नफरत करने वाले लोगों के बीच मुकाबला है। उद्धव ठाकरे ने सत्तारूढ़ महायुति में शामिल BJP पर सत्ता के लिए लोगों को धर्म और जाति के आधार पर बांटने की कोशिश करने का आरोप लगाया। उद्धव ठाकरे ने दावा किया कि BJP की मदद करने वाले लोग राज्य के दुश्मन हैं। तो देखा आपने कैसे हिंदुत्व को लेकर उद्धव ठाकरे की अब भाषा ही बदल गई है। अब वो हिंदुत्व के मुद्दे को उठाने के लिए BJP को घेर रहे हैं और कह रहे हैं कि BJP सत्ता के लिए लोगों को धर्म और जाति के आधार पर बांटने की कोशिश कर रही है। लेकिन दर्शकों, आप खुद ही सोचिए कि अगर बाला साहब ठाकरे जीवित होते तो क्या वो हिंदुत्व पर बात करने के लिए BJP पर निशाना साधते? क्या वो हिंदुत्व के खिलाफ बोलने वालों के साथ हाथ मिलाते? कभी नहीं। लेकिन उनके पुत्र उद्धव ठाकरे सत्ता भोग के लिए हिंदुत्व से समझौता कर चुके हैं। लेकिन महाराष्ट्र के लोग सब जानते हैं और वो जो फैसला करेंगे सोच समझ कर करेंगे। अभी हाल ही में आरएसएस का एक सर्वे आया था जिसमें एनडीए की जीत बताई गई है। वहीं दूसरे सर्वे में भी सीएम शिंदे को राज्य के लोगों ने सबसे ज्यादा पसंद किया है। यही वजह है कि उद्धव ठाकरे की चिंता बढ़ती जा रही है। Arvind Kejriwal बातें तो बहुत करते हैं, लेकिन दिल्ली में वो क्या कर रहे हैं इसको लेकर लगातार खुलासे हो रहे हैं। दर्शकों, आपके मुखिया Arvind Kejriwal कहते हैं कि मुझे राजनीति नहीं आती, लेकिन Arvind Kejriwal राजनीति ही लोगों की जीविका पर कर रहे हैं। वो कभी राशन की राजनीति करते हैं तो कभी नौकरी की राजनीति करते हैं। आपकी सरकार सिर्फ राजनीति ही कर रही है। आपकी सरकार राजनीतिक रोटी सेकने की कोशिश करती है, लेकिन दिल्ली के एलजी दिल्ली सरकार को एक्सपोज करके रख देते हैं। वहीं अब चौतरफा घिरने के बाद Arvind Kejriwal दिल्ली में पदयात्रा कर रहे हैं, लेकिन अब उनकी दाल नहीं गल रही है, क्योंकि BJP लगातार आपको एक्सपोज कर रही है और इस बार भी BJP ने आप सरकार को घेर लिया है। दरअसल दिल्ली में एक बार फिर Aam Aadmi पार्टी घिर गई है। बस मार्शल की बहाली को लेकर सियासी हलचल तेज हो गई है। एलजी वीके सक्सेना की ओर से सीएम Atishi को चिट्ठी लिखे जाने के बाद BJP ने सीएम आवास के बाहर प्रदर्शन किया। इस दौरान BJP नेताओं और कार्यकर्ताओं ने बस मार्शल की बहाली और यमुना की सफाई को लेकर दिल्ली सरकार के खिलाफ नारे लगाए। दिल्ली में सीएम आवास पर प्रदर्शन में दिल्ली BJP के अध्यक्ष Virendra Sachdeva, एलओपी Vijendra Gupta और कई एमपी और नेता बड़ी संख्या में शामिल हुए। वहीं इस दौरान बातचीत में दिल्ली BJP के अध्यक्ष Virendra Sachdeva ने कहा कि एलजी की चिट्ठी के बावजूद भी क्यों बस मार्शल को नौकरी पर नहीं रखा गया, इसका जवाब दिल्ली के मुख्यमंत्री Atishi को देना होगा।
दिल्ली BJP अध्यक्ष ने कहा कि दिल्ली में यमुना को गंदा करने के जिम्मेदार Arvind Kejriwal हैं। Aam Aadmi पार्टी में यमुना की सफाई के लिए कुछ नहीं किया गया। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि छठी मैया की पूजा बहते पानी में होती है, दिल्ली वालों को ये नसीब नहीं हो रहा है। अब दिल्ली से Aam Aadmi पार्टी का पैकअप होने वाला है। दरअसल दिल्ली विधानसभा चुनाव से पहले यह मुद्दा एक बार फिर गर्मा गया है। कुछ दिनों पहले ही एलजी हाउस पर BJP ने जहां बस मार्शलों के साथ प्रदर्शन में शामिल होकर उनकी नौकरी बहाली को लेकर अपनी पार्टी की तरफ से आवाज उठाई, तो वहीं Aam Aadmi पार्टी ने इस मसले पर अपना पक्ष रखते हुए नौकरी बहाल करने का वादा किया। बता दें कि दिवाली से पहले तकरीबन दस हजार बस मार्शल दिल्ली के एलजी से मिले और एलजी ने आश्वासन दिया था कि वो इन बस मार्शल के लिए कुछ करेंगे। इसके बाद एलजी ने चिट्ठी लिखकर बस मार्शलों के पद से हटाए गए कर्मचारियों को दोबारा नियुक्त करने के मुद्दे पर दिल्ली सरकार को कटघरे में खड़ा किया। वहीं विपक्ष के नेता Vijendra Gupta ने एक्स पर लिखा है कि Aam Aadmi पार्टी की सरकार ने दिल्ली वासियों को केंद्र सरकार की योजनाओं से वंचित रखने का काम किया है। इनकी नीति है झूठ बोलो और शासन करो। मैं दिल्ली की जनता से कहना चाहता हूं कि आपने मोदी जी को देश तीन बार दिया है, एक बार दिल्ली भी मोदी जी को सौंप कर देखो, आपके सपनों की दिल्ली बनाकर दिखाएंगे। दर्शकों, समझने की जरूरत यह है कि आपके नेता सिर्फ मुद्दों पर राजनीति करना जानते हैं और अपने राजनीतिक फायदे के लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन इस बार वो एक्सपोज हो गए हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।